हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रीड करेंगे इंग्लिश लिटरेचर में चैप्टर 13, जिसका नेम है a lesson in life from a beggar. Meena is a good friend of mine. ये जो माइन है ये कौन है? ऑथर, मतलब जिसने ये स्टोरी डिक्टेट की है, लिखी है, ठीक है। तो उसका नाम, उसको माइन से रेफर कर रहा है। वो कह रहा है मीना एक अच्छी फ्रेंड है मेरी। She is an L I C officer earning a good salary. वो कौन है? एक एल आई सी ऑफिसर है जो अच्छी खासी सैलरी अर्न कर रही है। But there was something strange about her, she was forever unhappy. लेकिन उसके बाद भी उसके बारे में कुछ चीज़ अजीब सी है कि वो इतना कुछ करने के बाद भी वो बहुत उदास रहती, अनहैप्पी, खुश नहीं रहती। Whenever I met her I would start to feel depressed. जब भी मैं उससे मिलता, मतलब मैं कौन, जो ऑथर जो उसने स्टोरी लिखी है, वो कह रहा जब भी मैं उससे मिलता मैं हमेशा डिप्रेस में आ जाता, ठीक है, मतलब टेंशन में आ जाता, सोचने में, सोच में आ जाता। It was as though her gloom and cynicism had a way of spreading to others. तो दूसरों को नेगेटिव, नेगेटिविटी से बात, कोई भी चीज़ का जवाब नेगेटिव वे में देना। She never had anything positive to say on any subject और अबाउट एनी पर्सन। उससे कोई भी कभी कोई इंसान के लिए कोई भी अच्छी बात नहीं कहती, हमेशा कहती नहीं ऐसा नहीं, नहीं वैसा नहीं, ठीक है, कभी कोई अच्छे कोई, कोई तारीफ नहीं करती। For instance I might say to her, Meena did you know Rakesh has come first in his school. जैसी कोई बात है तो मैंने उससे कहा कि मीना क्या तुम्हें पता है राकेश जो हमारे स्कूल में पढ़ता था वो फर्स्ट आया स्कूल में। Meena's immediate reaction would be to belittle the achievement. अब उसको कोई भी चीज़ को इग्नोर करने के लिए, मतलब कोई बात को ऐसा सोचने के लिए कि सामने वाला मुझे इस चीज़ से मतलब बुरा महसूस नहीं हुआ, तो उसने ये कह दिया कि हाँ तो क्या हो गया। Naturally his father is a school teacher she would say, क्योंकि उसने कि हाँ आया होगा क्योंकि उसके पापा क्या स्कूल टीचर हैं, मतलब उसने ये एक्सेप्ट नहीं किया कि हाँ उसने मतलब पढ़ाई की होगी इसलिए वो आया होगा। उसने, उसने क्या नेगेटिव वे में आंसर दिया कि हाँ उसके पापा स्कूल टीचर हैं इसलिए वो फर्स्ट आया होगा। If I said Meena Shweta is very beautiful girl isn't she, she would be pessimistic. When a pony is young, मतलब जैसे उसने बात की कैसे उसने एक और एग्जाम्पल लिया, जैसे उसने बोला श्वेता बहुत अच्छी बहुत सुंदर लड़की है, इजंट, इजंट शी, नहीं है मतलब वो, तो उसने इस वे में आंसर दिया कि हाँ when a pony is young she looks handsome, it is age that matters, wait for some time, Shweta will be uglier than anyone that you know. उसने वही बोला कि उसकी अभी चोट मतलब अभी जो चोटी वगैरह अच्छी है इसलिए वो भी अच्छी लग रही है, लेकिन हाँ उम्र के साथ साथ जब उसकी उम्र हो जाएगी तब भी फिर तुम उससे कहना कि हाँ ये तुम अच्छी है कि सुंदर है कि नहीं है, मतलब कोई भी लड़की उससे सुंदर और होंगी लेकिन वो और सुंदर नहीं होगी। Meena it's a beautiful day, let's go for a walk. अब उसने समझ गया दो बातों से क्या उसके मन में उसका मूड कैसा, उसने की चलो मीना काफ़ी अच्छा दिन है, चलो कोई घूमने चलते हैं वॉक पर। No the sun is too hot and I get tired if I walk too much. तो उसने कहा कि नहीं मैं नहीं जाऊंगी क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा है, सन सूरज बहुत गर्म है और मैं थक जाऊंगी अगर मैं ज़्यादा चल लूँगी। Besides who says walking is good for health.
There is no proof वगैरह लोग कहते हैं कि चलना सेहत के लिए अच्छा होता है, लेकिन कोई प्रूफ इसका नहीं है मेरे पास। That was Meena. She stayed alone in an apartment in Bangalore as her parents lived in Delhi. वो कहाँ रहती थी? बेंगलोर में रहती थी अकेली, और उसके पेरेंट्स कहाँ रहते थे? दिल्ली में। She was an only child and had the habit of complaining about anything and everything. वही अकेली अपने घर वालों की एक ही चाइल्ड थी और हमेशा कोई ना चीज़ की कंप्लेन वो हमेशा करती रहती थी। Naturally she was in very pleasant company and nobody wanted to visit her. उसकी ऐसी कंपनी थी, इसने उसका बिहेवियर था कि कोई भी उससे बात करना नहीं चाहता, ना ही कोई उससे मिलना चाहता था। Then one day Meena was transfer to Bombay and soon we all forgot about her. और एक दिन उसको कहाँ शिफ्ट हो गई वो? बॉम्बे में हो गई, और उसके बारे में हम सब कुछ उसको भूल गए। Many years later I found myself caught in the rain rain at Bombay's Flora Mount fountain. वो कह रहा बहुत समय, बहुत सालों बाद मैंने अपने आप को कहाँ पे मैं गया, बॉम्बे गया, जिस जगह का नाम है फ्लोरास माउंटेन, वहाँ पर गया और वहाँ मैं बरसात में वहाँ परेशान हो रहा था। It was pouring and I didn't have an umbrella. I I was standing near a popular departmental store. कहता, वो कह रहा था कि हाँ काफ़ी बारिश हो रही थी और मेरे पास अम्ब्रेला भी नहीं था कि मैं अपने आप को हाइड कर सकूँ या कहीं जा सकूँ। Waiting for the rain to subside, कि मतलब वो इंतजार कर रहा है कि बारिश जल्दी चली जाए। सडनली I spotted Meena. अचानक उसकी नजर किस पर गई? मीना पे। My first reaction was to avoid being seen by her. उसने क्या सोचा कि मैं इसको अवॉइड कर दूं, उसकी तरफ देखूं नहीं मैं। Having to listen to her never ending complaint. फिर वो कहेगा उसको मिलोगे, फिर वो ये बात करेगी, अपने बारे में कंप्लेन कर देगी, मतलब कोई के बारे में बुराई करेगी, ये इसलिए उसका इच्छा नहीं थी उससे बात करने की। However she had already seen me and caught hold of my hand cheerfully and said, बल्कि उसने खुद मुझे देख लिया और मेरे हाथ पकड़ के बोली, hey I am really excited, it's nice to meet old friends. वो कह रहा, वो कह रही कि हाँ मैं बहुत खुशी हुई मुझे तुमसे मिलके और अच्छा लगा पुराने दोस्तों से मिलके। What are you doing here, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? I I explain that I was in Bombay on official work. उसने कहा कि मैं बॉम्बे में आया हूँ, कोई ऑफिस के काम से मैं आया हूँ यहाँ पर। फिर उसने कहा then stay with me tonight, अच्छा काम करो आज मेरे यहाँ रुको, हम लोग साथ में रुकते हैं। She said let's chat, हम लोग बात करेंगे। Do you know that old wine, old friends and old memories are precious and are rare. अगर कि आपको तुम्हें पता है ओल्ड वाइन के बारे में और ओल्ड फ्रेंड्स जो हम लोग होते हैं, जो पुरानी याद होती हैं, वो हमेशा उसका कोई मोल नहीं होता, हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। अब वो कह रहा I couldn't believe it, मतलब उसको विश्वास नहीं हो रहा कि वही मीना है जिससे हम पहले मिलते थे, जिससे हम पहले मिले थे, जो मतलब उसका नेचर इतना अजीब था और अब ये इसको क्या हो गया। Was this really Meena? I pinch myself hard to be sure that it was in a dream. उसने अपने आप को पिंच किया और सोचा कि ये ड्रीम तो नहीं है। But Meena was really standing there right in front of me. लेकिन सच में मीना उसके सामने खड़ी थी। Squeezing my hand, smiling and yes she did look happy. और लेकिन वो हाथ पकड़नी थी और वो पहले से ज़्यादा खुश लग रही थी। In the three years she had been in Bangalore I never once seen her smiling like that वह तीन साल से बेंगलोर में थी, लेकिन मैंने उसको कभी भी हँसते हुए नहीं देखा। A few strands of grey in her hair reminded me that years have passed उसके बालों में कुछ ग्रे वगैरह मतलब हेयर देख के मुझे लग रहा कि हाँ अब कुछ साल बीत चुके हैं। There were a few wrinkles on her face but the truth was that she looked more attractive than ever before उसके चेहरे पर कुछ अभी मतलब स्पॉट वगैरह थे, लेकिन सच बात यह थी कि पहले से ज़्यादा वो अच्छी लगने लगी थी। ओके स्टूडेंट्स आज हम कंटिन्यू रखेंगे यहीं तक, इसके आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में।